प्यारे बच्चों, class twelfth English core weekly test का आंसर आप लोगों को इस वीडियो के माध्यम से बता रहा हूँ। पहला जो आपका क्वेश्चन है वो कह रहा है, इंग्लिश कोर का है कि why did Gandhi ji help peasant of Champaran, मतलब गांधी जी ने चंपारण के किसानों की मदद कैसे की। तो इसका ए ऑप्शन है उनके लिए लड़ने और बार बार न्याय करने से, बी ऑप्शन है उनके लिए वकीलों को काम पर रखकर, ग है उन्हें शिक्षित करके और घ है उन्हें पढ़ाकर। तो इसका जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा आपका पहला, उनके लिए लड़ने और बार बार न्याय करने से। तो पहला का ए हो जाएगा। दूसरा क्वेश्चन कहता है कि राजकुमार शुक्ला कौन थे? तो एक वकील थे, ए ऑप्शन कहता है ए लॉयर, एक वकील थे, एक सरकारी अधिकारी थे, सी है आपका एक राजनीतिज्ञ थे या एक गरीब किसान थे। तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा एक गरीब किसान थे, मतलब ए पुअर पर्सन। तीसरा क्वेश्चन कहता है चंपारण प्रसिद्ध क्यों है? चंपारण प्रसिद्ध क्यों है? तो ए ऑप्शन है लड़ने के लिए, बी ऑप्शन है नील के लिए, सी ऑप्शन है क्योंकि गांधी जी ने दौरा किया और डी ऑप्शन है सत्य के लिए सत्याग्रह के लिए, मतलब यहाँ पर सत्याग्रह हुआ था। तो ये आपका तीसरा का डी हो जाएगा सत्याग्रह के लिए। और ये सत्याग्रह जो है 1917 ईस्वी में बिहार के चंपारण जिले में हुआ था शुरू। चौथा नंबर कहता है किसानों ने ब्रिटिश जमींदारों को क्या भुगतान किया? तो किसानों ने जमींदारों को क्या भुगतान किया? तो ए ऑप्शन कहता है दस परसेंट भूमि जोत और पंद्रह वर्ष की फसल, बी ऑप्शन कहता है बीस प्रतिशत भूमि जोत और पंद्रह वर्ष की फसल, सी ऑप्शन है दस प्रतिशत भूमि जोत और पच्चीस वर्ष की फसल और डी ऑप्शन कहता है पंद्रह प्रतिशत भूमि जोत और पूरी नील फसल। तो इसका जो चौथा का आपका हो जाएगा सही आंसर हो जाएगा आपका डी, पंद्रह प्रतिशत भूमि जोत और पूरी नील फसल। पांचवा नंबर जो क्वेश्चन है, why did Gandhi ji protest at Motihari court here. तो यहाँ पर जो है वो आपका क्वेश्चन गलत लिखा हुआ है। यहाँ पर जो है हेयर के जगह पर होना चाहिए house, H O U S E, house होना चाहिए। तो ये क्वेश्चन को आप लोग सुधार सकते हैं, हेयर नहीं होगा वहाँ कोर्ट हाउस होगा। तो ये पांचवा नंबर क्वेश्चन कहता है गांधी जी ने यहाँ मोतिहारी कोर्ट में प्रदर्शन क्यों किया? तो यहाँ पर ए ऑप्शन है प्रसिद्ध होने के लिए, बी है अपनी शक्ति दिखाने के लिए, सी है मुकदमे को स्थगित करने के अदालत के आदेश का विरोध करने के लिए, और डी है अंग्रेजों को अपमानित करने के लिए। तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा आपका सी, मुकदमे को स्थगित करने के अदालत के आदेश का विरोध करने के लिए। छठा नंबर क्वेश्चन है, कस्तूरबा ने गांधी जी की मदद कैसे की? तो ए ऑप्शन है लोगों से बात करके, बी ऑप्शन उसके साथ पूछकर, सी ऑप्शन है इधर उधर घूमकर, और डी ऑप्शन है आश्रम के नियम और स्वच्छता की शिक्षा देकर। तो जाहिर सा बात है इसका डी ऑप्शन होगा, छठा का डी। सातवां नंबर क्वेश्चन कहता है बारह की गिनती क्या दर्शाती है और यह कैसे मदद करेगी? तो ए ऑप्शन है दिन के घंटे, बी ऑप्शन है एक साल के महीने, सी ऑप्शन है एक शांति और सद्भाव बनाने में मदद करेगा, और डी सभी। तो यहाँ पर ऑल हो जाएगा आपका सभी। आठवां नंबर क्वेश्चन है, वो कहता है कविता के अनुसार निराशा और उदासी का कारण क्या है? तो ए ऑप्शन है सुंदरता का अभाव, बी ऑप्शन नकारात्मक घृणा और अभिवादन, सी ऑप्शन है अनंत सुख का प्रतीक, और डी ऑप्शन है तिरुवनंतपुरम। तो इसका जो आठवां का है वो सही आंसर हो जाएगा आपका बी, नकारात्मकता, घृणा और अभिवादन। नौवां नंबर क्वेश्चन कहता है महाराजा जिलानी जंग जंग बहादुर ने अपने साम्राज्य का प्रबंध कहाँ किया था? तो यहाँ हो जाएगा नौवां का पद्मनाभपुरम, यहाँ हो है अंगदीपुरम, फिर है सी नंबर प्रतिभंडापुरम, घ है आपका तिरुवनंतपुरम। तो आपका नौवां का जो सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा सी प्रतिभंडापुरम। दसवां नंबर क्वेश्चन कह रहा है जब बच्चे के लिए भविष्यवाणियां की गई थी तो उसकी उम्र क्या थी? तो उसकी उम्र क्या थी? तो यहाँ पर आपका जो सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा दस दिन। अब आपका वेरी शॉर्ट क्वेश्चन आंसर। तो ग्यारह नंबर क्वेश्चन कहता है किस प्रकरण ने किसानों की दुर्दशा को बदल दिया? तो इसका जो आप आंसर है आप देख सकते हैं, यहाँ से लिख सकते हैं। इसका हम हिंदी में बता दे रहे हैं कि चंपारण की घटना ने उस जिले के किसानों की दुर्दशा में एक से बढ़कर एक बदलाव लाए। इन किसानों ने आत्मविश्वास हासिल किया जो गांधी के परीक्षण की सुबह उनके सहज प्रदर्शन से स्पष्ट था। मुआवजे की सफल वापसी के बाद किसानों को पहली बार अपने अधिकारों का एहसास हुआ और उन्हें उस डर से मुक्त कर दिया गया जो उन्हें त्रस्त कर रहा था। इस प्रकार इस प्रकरण ने बटाईदारी दारी की पंद्रह प्रतिशत व्यवस्था को समाप्त कर दिया। हालांकि सबसे क्रांतिकारी बदलाव जो इस प्रकरण ने लाया वह उनके सामाजिक और सांस्कृतिक मानक में था। गांधी ने छह गांवों में स्कूल खोले। उनकी पत्नी ने किसानों को समान स्वच्छता और व्यक्तिगत स्वच्छता के महत्व के बारे में जागरूक करने के लिए कदम उठाया। उन्होंने एक डॉक्टर भी नियुक्त किए। मतलब इस तरह किसानों की दुर्दशा को बदला। बारह नंबर क्वेश्चन है, चंपारण के लोगों को स्वच्छता बनाए रखने में किसने मदद की? तो गांधी जी ने क्षेत्र के सामाजिक, आर्थिक और सांस्कृतिक पिछड़ेपन को देखा। उन्होंने ग्रामीणों को पढ़ाने के लिए स्वयंसेवकों को नियुक्त किया। कस्तूरबा ने आश्रम के नियमों और व्यक्तिगत स्वच्छता और सामुदायिक स्वच्छता को सिखाया। एक डॉक्टर ने लोगों की स्वास्थ्य स्थिति में सुधार के लिए छह महीने तक स्वेच्छा से अपनी सेवाएं दी। शॉर्ट आंसर क्वेश्चन है तेरह नंबर, राजकुमार शुक्ला को दृढ़ संकल्प क्यों कहा जाता है? तो राजकुमार शुक्ल को दृढ़ संकल्पी बताया गया क्योंकि वे गांधी जी को चंपारण ले जाने के लिए दृढ़ संकल्पित थे। उनका उद्देश्य चंपारण में गरीब बटाईदारों के हितों की रक्षा करना था। शुक्ला भी हर जगह उनके साथ थे और आश्रम तक उनके पीछे पीछे चलते थे। चौदह नंबर क्वेश्चन है, क्या आपको लगता है कि कवि कुल निष्क्रियता और मृत्यु की वकालत करता है? तो इसका आंसर है नहीं, कवि कुल निष्क्रियता और मृत्यु की वकालत नहीं करता। वास्तव में वह कहते हैं कि मैं जो चाहता हूँ उसे कुल निष्क्रियता के साथ भ्रमित नहीं किया जाना चाहिए। वह लोगों को शांति से चलने का वर्णन करता है, कुछ भी नहीं करता है। वह चाहते हैं कि हम आत्मनिरीक्षण करें, जो तभी हो सकता है जब कोई जीवित और सचेत हो। वह चाहता है कि लोग जिए, लेकिन बस एक पल का मौन ले और खुद को और अपने कार्यों के बारे में सचेत रहें। अब आपका लॉन्ग क्वेश्चन है पंद्रह नंबर कि आपको क्या लगता है कि गांधी जी चंपारण प्रकरण को अपने जीवन का एक महत्वपूर्ण मोड़ क्यों मानते थे? तो इसका आंसर है गांधी चंपारण प्रकरण को अपने जीवन का एक महत्वपूर्ण मोड़ मानते थे क्योंकि उन्हें एहसास हुआ था कि सविनय अवज्ञा जो पहली बार जीत गई थी स्वतंत्रता संग्राम में एक लंबा रास्ता तय कर सकती है। इसके अलावा वह किसानों को उनके अधिकारों के बारे में जागरूक करने और आत्मविश्वास आत्मविश्वासी बनने में सफल रहे थे। इस प्रकार इस सफलता ने गांधी की अहिंसा और असहयोग की पद्धति की प्रभावशीलता को साबित कर दिया। और लास्ट क्वेश्चन है आपका सोलह नंबर, सौवें बाघ ने राजा से अपना बदला कैसे लिया? तो सौवां बाघ लकड़ी से बने खिलौना बाघ की आड़ में टाइगर किंग ने अपना अंतिम बदला लेता है। लकड़ी के बाघ की उबड़ खाबड़ सतह पर छोटे छोटे चांदी लगी होती है। एक बार चांदी के टुकड़े ने महाराज के दाहिने हाथ को छेद दिया, जबकि इसके साथ खेलते हुए राजकुमार होगा। संक्रमण एक गंभीर घाव में बदल गया।
जो पूरे हाथ में फैल गया। तीन सर्जनों ने उसका ऑपरेशन किया, लेकिन उसे मरने से नहीं बचा सका। सौवें बाघ ने राजा से इसका बदला लिया। तो ये थे आपके क्वेश्चन। आशा करते हैं वीडियो आपके लिए उपयोगी होगी। चैनल पर पहली बार है तो ज़रूर सब्सक्राइब कर ले। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ। जय हिंद, जय भारत।